देश विदेश की सच्ची खबर सच के साथ आप देख रहे हैं नैशनल इंडिया नियूज स्वावत है आपका नैशनल इंडिया नियूज में मैं हूँ आपके साथ परजार सिनोना सितारगंश में रोट के निडमान और चौड़ी करन को लेकर अनिश्वित कालीन धरना दिया गया धरने पर बैठे हर वैक्ति की यही मांग थी कि हमारी मांगे पूरी करो आपको बता दे कि 12 किलोमेटर की रोट जो की सिडकुल सितारगंश जाती है इसका निडमान करके इसको चौड़ी करन की लगतार मांग की जा रही है क्योंकि रोट के खराब होने के कारण आए धिन यहां एक्सिडेंट होते रहते है जिससे मौते भी होती है लेकिन इसके बावजूद भी अब तक इस रोट को ठीक नहीं कराया गया हलांग की खराब रोट के कारण अब तक यहां चौबन मौते हो चुकी है हलांगी शासन के प्रशासन कोई भी बैक्ती या अधिकार इसके जिम्मेदारी लेने को तयान नहीं है इस दोरान वहां उपस्थित सितारगंज चेर्मेन हरिश दूबे ने बताया कि सितारगंज सिडकुल तक रोट का चौड़ी करन होना बैशक जरूरी है जिस पर सरकार के दोरा कोई भी ध्यान नहीं दिया जा रहा चलने वाले ट्रक और डंपरों से आए दिन आने जाने वालों की मिर्ति हो रही है लेकिन शासन पर शासन जागने को तयार नहीं है वह धने पर उपस्तित हेम चंदर ने बताया कि हमारी मांगी लंबे समय से चल रही है एंसरकों को सही किया जाए लेकिन किसी का भी पैच लेकिन किसी का भी ध्यान इन रोडों की तरफ नहीं जा रहा इस रोड से करीब तीन हजार डंबर और ट्रक निकलते हैं जिसकी वज़ा से स्कूल के आने जाने वाले बच्चों को भी खत्रा हो सकता है और जो व्यक्ति सेटकुल कंपनियों में काम करते हैं जाने के बाद भरोसा नहीं है कि वह व्यक्ति अपने घर वापस आएगा ये नहीं इन सभी समस्याओं को लेकर सिनोना इस्थानिये सभी लोग धरने पर बैठे हुए हैं धरने पर बैठे हुए आज चाथा दिन हो गया है लेकिन प्रश्यासन का कोई भी व्यक्ति हाल तक पूछने नहीं आया आजम शिसोना रोड पर खड़े हुआ है यहां रोडों को लेकर एक धन्ना दे रखा है बहुत जाजा रोडे खस्ता होई पड़ी है तूटी होई पड़ी है और बुरा हालत है बुरी हालत है रोडों की और यहां पर सभी किये डिमांड है कि रोडों को जल्दी से जल्दी पनाया जाए बच्चों को आने में पड़ी भारी परेशानी का सामना करना पड़ता है इस जर्ब तक रोडों का निर्मान नहीं होगा, हम धरने पर से नहीं उठेंगे, तो हमारे सितार इसे चेर्मेन स्रीमान हरी दुबेजी आए हुए है, इंदे दोड़ा जानकारी लेंगे, लिए आगे इसमें क्या विवस्ता है और ये धरना कर तक चलेगा, तो दुबेजी इस जर्ब बताएंगे आप, आपने रोडों को देखा होगा, ये रोड को चौरी करन करने के लिए हमारे बच्टी है, पर आप करदान हमारे कुल्दीन TV साथ में यहां पर खड़े हुए हैं, सारे जेट कुल्दीनी की खड़े हैं, हम सारे लोग आज चौता दिन हैं, हम सा चौता दिन है, हमारे बच्टी के में यह दर्णा परदर्शन चल रहा है, और हमने यह तैह करा है, आज सब लोगों ने बैठ कर, कि अगर सिक्र हमारी मांगों को नहीं माना गया, तो आमरान अंसन जो पहले से ही जो चेतावनी दी गई है, वो आमरान अंसन भी किया इन रोडों की निर्माओं को ले करके, हम दोड़ा भाट्जी से जानना चाहेंगे, कि भाट्जी की और क्या तयारी है, जो धना परदर्शन चल रहा है, इसमें और आगे क्या करेंगे, जासा जी दिवेकी ने बताया, आप चोता दिन है, हम लोग इस रोड के चौड़ी कर अगर सासन पर सासन हमारी माओं की अंदेखी करता है, तो इस सिरुष से यांदोलन और तीप्री जदिसे करे रहा है, जैसा कि आपने तो कहा हुआ है, जो भीजीवी लोग इस करने को प्रचल दे रहे हैं, ये प्यक्तिकत आप्यांचाओं का प्रेस्ट नहीं है, ये लाइ देख्यां की है, जो कि आज लाइबलाइन में होको, ये डैडलाइन होगी है, तुन्य अपने रूप में इसका नाम्गन दिया जा रहा है, तमाम मत वते हे हो चुकी है, उसम्ये जिनों एक इरंजिनश सीम् गाणा जी जन की मध हैं, तर्द के चलेश भीजैत थी, गिस्के सब्सक्राइब करने के अंदर बारता हुई थी उस बारता में यह तही हुआ था कि स्पीट गौर्णर करने सब्सक्राइब लगाए जाएगा जो कि अभी तक उसकी कहीं कोई सुनवाई नहीं है अभी तक उसके कारवाई हुई नहीं है कि अभी तो थी इस्टोर्ट करेशन यहां पर चाहिए अगर जब तक वेकलफिक मार्ग नहीं बनता है तब तक स्कूल के आने जाने के समय और शुपी के समय वो इंट्री जोड़ के से तरह को नहीं होना चाहिए अब इनको जो अश्वासन दिक्सित की रिपोर्ट धन्यवाद देश विदेश की सच्ची खबर सच के साथ आप देख रहे हैं नैशनल इंडिया नियूज